Hey everyone and welcome back to my YouTube channel again India Post Office GDS Corner. Hope you all guys are doing very well. So as you people know अभी तक काफ़ी सारे जो न्यू जीडीएस हैं as a GDS BPM और as a GDS ABPM join कर लिए होंगे। जितने भी जीडीएस की ज्वाइनिंग हो चुकी है उनको हार्टेस्ट कॉन्ग्रेचुलेशंस और जितनों की भी प्रोसेस रहती है जल्दी जल्दी अपना सारा प्रोसीजर करवा के जल्दी से ज्वाइन कर लो। सो, अगर कोई भी दिक्कत होएगी तो कमेंट सेक्शन में ड्रॉप आउट कर देना। So I can fix your problem as soon as possible in the next video. नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना बिकॉज ये चैनल आने वाली फ्यूचर में आपके बहुत काम का रहने वाला है और बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके ज्वाइनिंग से लेके आपके काम तक की ऑलरेडी अपलोडेड है। अभी जाके प्लेलिस्ट चेक कर लेना। सो, आज का क्वेश्चन है कि मैम अगर बीपीएम को 50 अकाउंट पर मंथ ओपन करने का टारगेट मिला हो और टारगेट कंप्लीट ना हो देन क्या होता है? सो, जो न्यूली जीडीएस है ना तो सब जब आप नए जाते हो तो आपको पता है कि हर एक डिपार्टमेंट में अगर बैंक्स में भी हैं वहाँ पे भी कुछ टारगेट्स होते हैं बट post office में भी सेम टारगेट्स होते हैं कि आपको एक मंथ में फिफ्टी अकाउंट्स ओपन करने हैं ट्वेंटी फाइव अकाउंट ओपन करने हैं टेन अकाउंट ओपन करने हैं आर पी एल ए करनी है आपको इंश्योरेंस करनी है मैक्सिमम पाँच लाख की दस लाख की बीस लाख की इस टाइप के जो है आपको हर मंथ टारगेट दिए जाते हैं। सो, पहले बात कर लेते हैं कि ये टारगेट अचीव क्यों करने होते हैं क्योंकि हमें अगर as a G D S B P M post office में बिठाया गया है फॉर एग्जांपल आपको कहीं पे भी सर्विस करने के लिए बिठाया गया है तो ऑब्वियस सी बात है post office डिपार्टमेंट को आपने आपको उन्होंने सर्विस दी आपको उन्होंने जॉब करने का मौका दिया आपको पे मिल रहा है तो उसके बदले में उन्हें बिजनेस चाहिए। सिंपल सी बात है अगर आप ये बिना प्रेशर के कर लेते हो तो then well and good well and good है अदरवाइज उनको टारगेट्स देने पड़ते हैं। और टारगेट का बेसिस यही रहता है कि काफ़ी सारे बीपीएम्स होते हैं जो काम नहीं करते हैं और जो लोग काम कर रहे होते हैं उनका भी जो ग्राफ है वो डाउन हो जाता है क्योंकि अगर हम हंड्रेड लोगों का एवरेज लगा के चले उसमें सिर्फ दस एक्टिव हैं और नाइन्टी परसेंट अनएक्टिव हैं तो वो बहुत ही गंदा परफॉर्मा जाता है डिवीजन की तरफ से और सर्कल की तरफ से। इस बेसिस पे सभी बीपीएम को अगर पचास आपको खाते बोला गया है तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम आप कम से कम जो मिनिमम मान के चले तो दस खाते अपने रखो, मैक्सिमम पच्चीस खाते रखो। अगर दस खाते नहीं है, आरडी का कोई हज़ार का खाता लेके आया है उसके सौ सौ के दस खाते खोल दो। और ये बहुत ईजी होता है, आप अपने कस्टमर को समझा सकते हो, रिलेट कर सकते हो कि अगर आप एक अकाउंट खुलवाते हो तो पाँच साल की आरडी होती है, कम से कम तीन साल में खोलनी होती है। अगर आपको इन केस एमरजेंसी में अपनी आरडी तुड़वा तुड़वानी पड़ी तो आपको एक हज़ार की पूरी तीन साल बाद तुड़वानी पड़ेगी। बट अगर वही आप मल्टीपल नंबर ऑफ अकाउंट्स करवा लेते हो तो आप चाहे जो पाँच सौ की है, पाँच पाँच सौ की है, सौ सौ की है, सौ की, दो सौ की, जितनी की भी आपको नीड है, तीन साल बाद आप उतनी की आरडी खुलवा सकते हो, चार साल बाद खुलवा सकते हो। फिर जो पाँच साल पूरे हो जाएंगे कम से कम आपको कुछ अमाउंट पे पाँच साल का पूरा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। That's the point. इस तरीके से आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम खाते खोल सकते हो, एसएससी के अकाउंट्स खोल सकते हो, आपके ईजिली जो है टारगेट अचीव हो जाएंगे।
सो, यहाँ पे सेकेंडली थिंग बात कर लेते हैं कि इन केस आपके जो टारगेट्स हैं वो अचीव नहीं होते हैं तो क्या होता है। तो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताती हूँ कि मुझसे लास्ट ईयर फेब में टारगेट्स अचीव नहीं हुए थे। एक तो मंथ बहुत छोटा था और थोड़ा प्रॉब्लम हो रही थी, अकाउंट्स नहीं थे, तो उस मंथ में मेरा एक भी नील अकाउंट गया था। तो उस केस में जो मेरी है सैलरी स्टॉप कर दी गई थी और वो काफ़ी लंबे समय के बाद मुझे आई थी, पे हुई थी। तो इसीलिए ऐसी माइनर सी गलती मत करो, आपकी सैलरी जेनुअनली रोक सकती है, इसको सीरियसली लो। और अगर आप एक्टिव नहीं हो, आप मतलब पूरा वर्क नहीं कर रहे हो अच्छे से, आप इंटरेस्टेड ही नहीं हो काम करने में, मतलब एक होता है ना कि एक महीना काम नहीं हुआ, दो महीने काम नहीं हुआ, अगर आप जब से लगे हो तब से आप अभी तक बिल्कुल काम नहीं कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है इस केस में वो आपको हटा भी सकते हैं। So be in your mind, अगर आपको सर्विस करने का टाइम दिया गया है, सर्विस करने का मौका दिया गया है, हर एक बंदा, हर एक डिपार्टमेंट प्रॉफिट चाहता है। सो अगर आपको GDS BPM के बैठ के नौकरी मिली है तो इसको ये मत सोचो कि हमें फ्री की मिल गई है, हमने सिर्फ टेंथ के मार्क्स पे लिया, ऐसा कुछ नहीं होता है। मेहनत हर जगह करनी पड़ती है। बट अब ये देखो एज अ प्राइवेट डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको बहुत कम टाइम काम करना है और बहुत कम मेहनत करनी है और उसमें ही आपको अच्छा खासा पे मिल रहा है। So be loyal with your job, be loyal with your work. अपना ईमानदारी से सही टाइम पे काम करते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, टारगेट्स अचीव हो जाते हैं। जो स्ट्रेटेजी बताई है उसके अकॉर्डिंग करते रहो टारगेट अचीव। और अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो होप सो आज की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, नहीं हो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं next time with the new topic with the new video. तब तक stay safe, stay tuned and best of luck your future.